दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की। यदि आपका स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में खाता है या अकाउंट नंबर है तो आप कैसे घर बैठे उस अकाउंट में मोबाइल नंबर रजिस्टर कर सकते हैं। मोबाइल नंबर रजिस्टर करने के विभिन्न फ़ायदे होते हैं, जैसे कि आप घर बैठे अपना बैलेंस जान सकते हैं, मिनी स्टेटमेंट जान सकते हैं, या आप अपने मोबाइल नंबर से विभिन्न प्रकार की सर्विसेज ले सकते हैं। तो उसी का आज हम मेथड बताएंगे। बहुत से लोग ऐसे हैं जिनका एस बी आई में अकाउंट है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में और उनका मोबाइल नंबर अभी तक रजिस्टर नहीं है। तो आप घर बैठे अपना मोबाइल नंबर रजिस्टर कर सकते हैं। मात्र एस एम एस भेजकर आपको एक एस एम एस भेजना होगा और आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर हो जाएगा। इसी के साथ हम आज ये भी बताने वाले हैं, यदि आप अपने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया से मोबाइल नंबर ऑलरेडी लगा हुआ है और उसे आप डी रजिस्टर करना चाहते हैं तो उसका भी मेथड बताएंगे। तो बने इस वीडियो में लगातार। मैं हूं मोहन झागड़े और आप देख रहे हैं दोस्तों अपना चैनल helpinhindi. यदि आपने अभी तक helpinhindi चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लें, साथ साथ बेल आइकन जरूर दबा दें। दोस्तों आप हमारे वीडियो लगातार पाते रहें, क्योंकि मैं लगातार सी एस सी से और गवर्नमेंट स्कीम से रिलेटेड वीडियो लाता रहता हूं जो आपके लिए बहुत ही बेनिफिट होने वाले होते हैं। और एक अनाउंसमेंट करना चाहूँगा, अगर आपके घर में बेटी है तो उसके लिए कन्या सुमंगला योजना की स्कीम चल रही है जिसके तहत पंद्रह हज़ार रुपये दिए जाते हैं। तो उसके लिए आप ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर लें। उसका वीडियो मैंने बना रखा है, या वीडियो देख रहे होंगे, लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आप इस वीडियो को देखकर उसे पता कर सकते हैं कैसे अप्लाई करना होता है। तो सबसे पहले बात करूँगा कि आप अपना State Bank of India mobile number कैसे रजिस्टर करेंगे। उसके लिए आपको आ जाना है मोबाइल फ़ोन पर। तो ये देखिए मैं अपने मोबाइल फ़ोन पर आ चुका हूँ। तो आपको सबसे पहले प्ले स्टोर पर जाना है। मैं दोस्तों इसे डायरेक्ट भी बता सकता था, लेकिन आपको एक और सुविधा होगी। प्ले स्टोर से एक एप्लीकेशन एस बी आई का खुद का एप्लीकेशन है, उसमें आपको विभिन्न सर्विसेज मिलेगी। वैसे मैं आपको डायरेक्ट एस एम एस भेज कर भी दिखा सकता था, तो आप बहुत से लोग comment करते हैं सर ये फर्जी है वगैरह। तो सबसे पहले आप एस बी आई का खुद का एप्लीकेशन एस बी आई क्विक नाम का है, आप देख पा रहे होंगे। इसे सर्च करेंगे प्ले स्टोर पर तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने इसे निर्मित किया है, इन्हीं का एप्लीकेशन है क्विक सर्विसेज के लिए। तो सबसे पहले इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है, क्योंकि ये मैं डायरेक्ट बता सकता था बट क्यों नहीं बता रहा हूँ, क्योंकि आपको बिलीफ हो जाए कि ये स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ऐसी सर्विसेज देती है। क्योंकि मैं ऑलरेडी काफ़ी वीडियो बना चुका हूँ इससे रिलेटेड से, तो काफ़ी लोग comment करते हैं। तो इसीलिए S B I quick application है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का, भारतीय स्टेट बैंक का, उसे आप सबसे पहले डाउनलोड कर। तो ये देखिए यार हमारा डाउनलोड हो चुका है, इंस्टॉल भी हो चुका है। अब मैं इस एप्लीकेशन को करूँगा ओपन। तो एस बी आई क्विक का देखिए इंटरफेस, ये कुछ आपसे देखिए यहाँ कुछ चीज़ें बताता, आप इसे कट कर सकते हैं। इसके बाद ये पूरा आपका डैशबोर्ड है, यहाँ पर आपका देखिए विदाउट लॉगिन आप ये सर्विसेज यूज़ कर सकते हैं। लॉगिन करने के बाद भी आप अपनी सर्विसेज यूज़ कर सकते हैं दो, लेकिन मैं विदाउट लॉगिन ही बताऊंगा। अकाउंट सर्विसेज, ए टी एम का डेबिट कार्ड का सर्विस भी आप यहाँ से ले सकते हैं। मोबाइल टॉपअप या रिचार्ज कर सकते हैं, डिपॉजिट कर सकते हैं, लोन्स, एन आर आई सर्विसेज, प्रधानमंत्री P M S B Y and P M J J B Y, कोई दोस्तों स्कीम होती होगी, हालांकि इसका फुल फॉर्म मुझे अभी याद नहीं आ रहा है। ए टी एम भी आप बैंक लोकेटर, हॉलीडे वगैरह सारी चीज़ देख सकते हैं। तो सबसे पहले जो आज का टॉपिक है अकाउंट स्टेटमेंट पे जाना होगा। ठीक है, बैलेंस इंक्वायरी कर सकते हैं कब, जब आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर होगा। तो रजिस्टर नहीं तो रजिस्टर कैसे करना है उसके लिए देखिए आपको यहाँ पर इस पर एक बार कॉल करके देख लेना है। इस पर आप कॉल करेंगे, ये देखिए नंबर आ जाएगा, जिस नंबर को आप रजिस्टर करना चाहते हैं उस नंबर से ही। तो जैसे आप कॉल करेंगे आपको एक मैसेज प्राप्त होगा। देखिए मेरे मैसेज आ चुका है, मैसेज ओपन करूंगा। देखिएगा मैंने पहले भी एक बार ट्राई किया तो यहाँ पर आपको आप मैसेज में लिखेगा dear customer your mobile number is not registered for this facility to register for S B I quick facility send S M S registered account number to. अगर आपको मोबाइल नंबर रजिस्टर करना है तो जो नीचे दिया गया नंबर है इस पर आपको एक एस एम एस भेजना होगा। देखिएगा मैं उसी पर क्लिक करके सेंड एस एम एस पर क्लिक करूँगा और एस एम एस में लिखना क्या है ये आपको ध्यान से रखना है। आर कैपिटल में ई कैपिटल में जी रजिस्टर, और इसके बाद स्पेस देकर आपको अपना अकाउंट नंबर, जो भी आपका अकाउंट नंबर है वो डालकर यहाँ पर जिस सिम को रजिस्टर करना चाहते हैं, जैसे सिम वन और सिम टू दो ऑप्शन आ रहे हैं, तो वो उससे आपको मैसेज को सेंड कर। तो ये देखिए मैंने मोबाइल नंबर रजिस्टर कर दिया है, यहाँ पर आपको कुछ बैलेंस भी कटेगा। अब आपका डियर SBI कस्टमर, अब देखिए मेरे पास फिर से एक मैसेज आया, मैं आपको पढ़ाना चाहूँगा पहले उसे, तो मैं फिर से एस एम एस बॉक्स पे जाता हूँ। तो ये देखिएगा मेरा एक फिर से एस एम एस तुरंत अभी आया है नौ बज के पाँच minute, dear S B I customer your successfully register for S B I quick facility for full list of service S M S as help to download S B I quick app statement. तो मेरा मोबाइल नंबर रजिस्टर हो चुका है सक्सेसफुली, आपने देखा जैसा कि। अब मैं अगर फिर से एस एम एस बैंकिंग पर क्लिक करूंगा मिनी स्टेटमेंट पर तो मेरा बैलेंस दिखाएगा। तो फिर से मैं एप्लीकेशन पर चलूँगा, फिर से अकाउंट में जाऊंगा, अब बैलेंस इंक्वायरी नंबर वाले पर फिर से मैं क्लिक करूंगा और जो नंबर रजिस्टर किया उससे फिर से आपको कॉल करनी है। तो दोस्तों फिर से मेरे में देखिए एक एस एम एस आ चुका, नौ बज के छः मिनट में मैंने रजिस्टर किया मोबाइल नंबर और नौ बज के तुरंत मैंने कॉल किया, नौ बज के छः मिनट भी पहले बता रहा था आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर नहीं है, लेकिन अब तुरंत बैलेंस इंक्वायरी करके बता दिया मेरे अकाउंट में सात हज़ार नौ सौ सतहत्तर रुपये पड़े हुए हैं। तो ये बहुत ही आसानी से आप एस बी आई क्विक के हेल्प से या डायरेक्ट जो मैंने नंबर बताया उससे एस एम एस भेजकर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में अपना मोबाइल नंबर ऐड कर सकते हैं। मैं सेकंड वीडियो बनाऊंगा जहां पर बहुत से लोग comment ये करते हैं कि सर मुझे एस बी आई से मोबाइल नंबर दूसरा रजिस्टर करना है, तो उसके लिए पहले आपको जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उसको डी रजिस्टर करना पड़ता है। इसके बाद सेकेंड जो मोबाइल नंबर आप रजिस्टर करना चाहते हैं, जो मैंने मेथड अभी बताया उसी मेथड के माध्यम से आप रजिस्टर कर सकते हैं। तो ये वीडियो या जानकारी कैसी लगी हमें comment करके बताएं, साथ साथ वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। अगर आपका कोई भी डाउट रह जाता है तो हमें comment करके पूछ सकते हैं। Thanks for watching.